Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about CMS and ED रजिस्ट्रेशन की सच्चाई और इसको हम लोग आज समझेंगे एक पंजीकरण पत्र के साथ या उसकी हेल्प से कि CMS ED का रजिस्ट्रेशन जो है वो होता है या नहीं होता है। ये क्वेश्चन जो है बहुत सारे फॉलोअर्स का, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का मुझे पिछले कई दिन से आ रहा था। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को इसको आज यहाँ पे प्रूफ करूँगा कि ये सही है या गलत है या इसका रजिस्ट्रेशन होता है या नहीं होता है। तो हम लोगों ने जो है एक गूगल से पंजीकरण जो यहाँ पे पत्र है उसको डाउनलोड किया है, जो आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो ये जो पंजीकरण पत्र है ये चिकित्सा अधिकारी, मुख्य चिकित्सा अधिकारी सहारनपुर ने जो है ये जनरेट किया है, उसने ये दिया है। और इस ये जो प्रारूप है ये पंजीकरण हेतु तो आवेदन पत्र प्रारूप है, आप लोग देख सकते हैं। और इसमें जो है जो प्रतिष्ठान का पता है वो अशरफ क्लिनिक यहाँ पे मेंशन किया गया है। और इसमें जो मेन बात है वो ये है कि चिकित्सा सेवाएं क्या-क्या दे सकते हैं after C M S E D course, वो इसमें मेंशन किया गया है। ये केवल प्राथमिक उपचार हेतु है और इस पे जो डिस्ट्रिक्ट सीएमओ है सहारनपुर के, उन्होंने अपनी स्टैंप लगाई है, एक ऑफिशियल स्टैंप जो है इस पे लगाई है। तो ये एक पंजीकरण आवेदन पत्र जो है ये प्रूफ करता है कि after C M S E D course आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाता है। और अगर नहीं हो रहा है या आपको जो है कोई रजिस्ट्रेशन वहाँ पे नहीं दे पा रहा है या सीएमओ आपको रजिस्ट्रेशन से मना कर रहा है, तो उसके लिए भी आप लोगों को नेक्स्ट स्टेप वहाँ पे क्या लेना है, इस पे पहले से Chiki's Biology चैनल पे मैंने बहुत सारी वीडियोस बना के रखी हुई हैं। अगर आप लोगों को वो वीडियो चाहिए तो उसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा। तो आप लोग मुझे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में वहाँ पे बता सकते हैं, तो मैं आप लोगों को जो है वहाँ पे वो वीडियोस का लिंक जो है अवेलेबल करा दूंगा। बट ये सच्चाई है कि इसका पंजीकरण होता है और उसका प्रूफ मैंने आप लोगों को दिखाया, तो आप लोग इसको समझ सकते हैं। उसके बाद जो है जो C S I R NET life sciences exam है उसके लिए आप लोगों के लिए I F S जो कोचिंग है वो एक टेस्ट सीरीज लेके आ रही है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं अगस्त फर्स्ट 2022 से। इसके लिए मैं आप लोगों को अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारी जो लिंक्स हैं वो अवेलेबल करा दूंगा अलग-अलग स्ट्रीम्स के लिए। भले ही आप लोग C S I R NET exam mathematical sciences से दे रहे हैं, केमिकल साइंसेज से दे रहे हैं या देना चाह रहे हैं, या फिजिकल साइंसेज से देना चाह रहे हैं, तो उन इन सभी स्ट्रीम्स के लिए अलग-अलग वहाँ पे लिंक्स मैं आप लोगों को अवेलेबल करा दूंगा। So thank you friends, thank you for watching and.